हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं विनीता सिंह अपने यूट्यूब चैनल agro india पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि आप सभी आज देख रहे होंगे कि हमारा जो आज का टॉपिक है वो है horticulture. आज हम यहाँ पे horticulture के INTRODUCTION, उसका स्कोप और उसके इम्पोर्टेंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे, मुझे पता है कि मोस्टली जो बच्चे होते हैं या फिर मेंबर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको horticulture सब्जेक्ट बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग और बोरिंग लगता है। क्यों? क्योंकि हम इसमें बहुत सारी ब्रांचेस के बारे में पढ़ते हैं, जिसकी वजह से बच्चे उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। बट आप यकीन मानिए कि horticulture से ज़्यादा इंटरेस्टेड सब्जेक्ट कोई भी नहीं है। जितना इंटरेस्ट horticulture को पढ़ने में आता है, मुझे नहीं लगता कि agriculture के बाकी सब्जेक्ट्स को पढ़ने में इतना मज़ा आता होगा। तो आप आइए मेरे साथ जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए, तो आप खुद बोलेंगे कि हाँ, horticulture सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है आपका agriculture में। तो जैसे कि हम सभी को मालूम है कि जो horticulture है अभी 33% जो है आपका वो वैल्यू करता है आपके agriculture के अंदर। मतलब जो 33% स्टैंड है वो horticulture का है आपका agriculture सेक्टर में। अगर हम बात करें horticulture को, तो horticulture जो वर्ड है वो एक लैटिन भाषा से लिया गया शब्द है। ये लैटिन वर्ड है जो कि दो शब्दों से मिलके बना है आपका। पहला है आपका hortus, जिसका मतलब होता है garden and enclosed area. Garden and enclosed area का क्या मतलब है कि जो horticulture है हम उसमें fruits, vegetables, क्रॉप्स, इन सब का प्रोडक्शन और कल्टीवेशन पढ़ते हैं। तो fruits और vegetables का क्या मतलब होता है, इसे हम एक इनक्लोज्ड एरिया के अंदर ग्रो करते हैं। Enclosed area in the sense चार बाउंड्रीज के, चार बाउंड्रीज के अंदर हम इन क्रॉप्स को ग्रो करते हैं, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, garden and enclosed area. Colere and cultura, colere और कल्चरा का क्या मतलब होता है, कल्टीवेशन। इसका मतलब ये हुआ, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं तो horticulture एक ऐसी ब्रांच है agriculture की जिसके अंदर हम garden crops का कल्टीवेशन और मैनेजमेंट को पढ़ते हैं। ठीक है, horticulture जो वर्ड है वो सबसे पहले पीटर लॉरेनबर्ग ने दिया था 1631 में। उसके बाद आपके एडवर्ड फिलिप्स आए, जिन्होंने horticulture वर्ड को यूज किया 1678 में अपनी बुक में, जिसका क्या नाम था, the new world of English words. इसमें एडवर्ड फिलिप्स ने horticulture वर्ड को यूज किया था। डेफिनेशन क्या है horticulture की? Horticulture is a branch of agriculture that deals with certain features involve utilizations of fruits, vegetable, flowers and other plants. इसका क्या मतलब हुआ कि horticulture agriculture की एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम fruits का, vegetables का, आपका plants का, स्पाइसेस का, इन सब का क्या पढ़ते हैं, कल्टीवेशन पढ़ते हैं, यूटिलाइजेशन पढ़ते हैं और उसका मैनेजमेंट पढ़ते हैं। ठीक है, तो horticulture में अगर हम देखें तो horticulture में हम ऐसी क्रॉप्स को, garden crops को ग्रो करते हैं जिनसे क्या होता है कि जिनका हम प्रोडक्ट को प्रोसेस करते हैं, उसके बाद उसको हम आगे मार्केट में ले जाके सेल भी करते हैं।